Hey guys, welcome to hashtag Singh. Brahmastra के ट्रेलर के स्टार्ट में जब amitabh bachchan का वॉइस ओवर आता है तो लिटरली ये इस ट्रेलर का मूड सेट कर देता है। इजीली ब्रह्मास्त्र को हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि भाई इंडियन मार्केट के अंदर वो एवेंजर्स जैसी मूवी को भी टक्कर देगी। उसका रीज़न ये है कि जिस तरीके से ये ट्रेलर बनाया गया है, ऑफकोर्स वो एक फील देता है कि ये एक अस्त्रवश बनने वाला है और इसकी बहुत सारी मूवीज़ जो है आगे लाइन में आएंगी, तो जो फ़ैन बेस है इसका वो बनने वाला है। तो उस हिसाब से इन्होंने बहुत सही कास्टिंग की है। अमित जी को तो पूरी दुनिया प्यार करती है। Apart from there Nagarjuna is a very big star and tremendously popular down south. तो अगर एटीज़ नाइन्टीज़ की बात करें तो मेरे ख्याल से जो तीन साउथ इंडियन स्टार्स है आपके टॉप ऑफ द माइंड में वो होंगे रजनीकांत, कमल हसन एंड nagarjuna. तो ये तीनों के तीनों जो स्टार्स हैं वो बहुत बड़े हैं डाउन साउथ, और उनमें से एक यानी कि nagarjuna का इस मूवी के अंदर आना वो मेरे ख्याल से मूवी के लिए एक राइट कॉम्बिनेशन जो है प्रेजेंट करता है। फिर उसके ऊपर से यूथ का power, Ranbir Kapoor and Alia Bhatt, इनका ट्रेमेंडस फ़ैन बेस है। इनका ही फ़ैन बेस है जो first day first show movie देखने जाएगा जैसे ही मूवी नाइन सितंबर को थिएटर्स में आती है। उसके बाद में there is mouni roy जो कि ट्रेमेंडसली पॉपुलर है टीवी ऑडियंस के सामने। तो जो कास्ट है वो तो बैंग ऑन राइट इनको मिली है। उसके ऊपर आयन मुखर्जी भी मेरे ख्याल से इज़ इन टॉप फॉर्म और वो कुछ अलग करने वाले हैं। बाहुबली, केजीएफ जैसी मूवीज़ को वो टक्कर देने वाले हैं। एंड जिस तरीके से इसका ट्रेलर शेप अप हुआ है, I really hope so कि जो ब्रह्मास्त्र मूवी है उसको uh, पहले ही तीन दिन के अंदर इतनी ज़बरदस्त ओपनिंग मिले कि आगे के लिए वो ट्रेंड सेट कर दे। अगर ब्रह्मास्त्र पार्ट वन हिट होती है, बहुत अच्छे मार्जिन से हिट होती है, तो आपको जो थोड़ी बहुत कमियां दिखती हैं वीएफएक्स के अंदर, जो एक आप you know अगर उसको कंपेयर कर रहे हो मार्वल लेवल की, तो अगर आपको कुछ कमियां दिखती हैं वीएफएक्स के अंदर तो वो डेफिनेटली सेकंड पार्ट में टेक केयर हो जाएंगी, क्योंकि ये फर्स्ट मूवी है। प्रोड्यूसर्स जो है उन्होंने अच्छी तरीके से हैवीली इन्वेस्ट किया, already they have lost two years. ये ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर आ जाती मगर पैंडमिक के कारण ये दो साल आगे हो गई है। तो चलो देर आए दुरुस्त है, इसकी जो पब्लिसिटी है वो अच्छी तरीके से दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में शुरू हो गई थी। अच्छे खासे छः महीने से कहीं ना कहीं बीच बीच में आके ये लोगों को याद दिला रहे हैं कि ब्रह्मास्त्र जो है नाइन सितंबर को आने वाली है। और ये जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो हुआ है वो ट्रेलर का हुआ है दोस्तों। इतना अच्छा ट्रेलर जो बनाया है, जो ट्रेलर है ट्रेलर से ही मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई अगर कल मूवी रिलीज़ हो तो कल ही जाके ये मूवी देख ली जाए। तो इतना अच्छी तरीके से ट्रेलर एडिट किया गया है। जो वीएफएक्स है अभी तक तो अच्छे दिख रहे हैं, जो एक दो सीन है थोड़े से ऑकवर्ड वीएफएक्स लग रहे थे, लेकिन चलो वो जब भी एक पूरी मूवी देखेंगे तभी हम अच्छे तरीके से बता पाएंगे कि भाई कॉन्स्टेंटली इन्होंने वीएफएक्स के ऊपर कितना अच्छा काम किया है। अपार्ट फ्रॉम that अभी तक जितने भी यूनिवर्स थे इंडिया के अंदर वो या तो कॉप यूनिवर्स है या स्पाई यूनिवर्स है जिसके अंदर स्पेशल इफेक्ट्स इतने ज़्यादा यूज़ नहीं किए जाते हैं, जबकि मार्वल और डीसी यूनिवर्स पूरा खेल ही स्पेशल इफेक्ट्स का है। तो अगर एक्चुअल में यूनिवर्स बोलो, सुपर हीरो यूनिवर्स बोलो, तो वो इंडिया के अंदर अस्त्रवर्स लेके आता है। स्मार्टली उन्होंने इसको अस्त्रवर्स रखा है क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम इसको पहली मूवी से ही कंपेयर करने लग जाएं एवेंजर्स के साथ में, मगर जो फैंस है वो तो यही चाहेंगे कि भाई ये एवेंजर्स के मुकाबले की इंडिया का आंसर हो एवेंजर्स के लिए, क्योंकि ऑलरेडी सुपर हीरो मार्केट बहुत अच्छी है इंडिया के अंदर। स्पाइडरमैन राज कर रहा है, इवन डॉक्टर स्ट्रेंज जैसी मूवी जो है इतना अच्छा कमा रही है, क्यों? क्योंकि वो स्पाइडरमैन के साथ लिंक्ड है। तो यूनिवर्स का इंपॉर्टेंस जो है वो लोगों को समझ में आ गया है। अपार्ट फ्रॉम हम अगर देखें तो बहुत सारे हीरोज़ जो है ऑलरेडी बॉलीवुड के अंदर आए हैं, मगर क्रिश को छोड़ के कोई हीरो जो है कामयाब हो नहीं पाया है। एंड क्रिश भी जो है as a hero he is quite faulty, मगर still he is the best among the lot. तो इसके लिए क्रिश फोर भी आ जाएगी बहुत जल्दी। तो होपफुली जो एक सुपर हीरो का दौर है इंडिया के अंदर वो अपने पीक पे रहेगा ट्वेंटी ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के you know सालों के अंदर, एंड उसके बाद में एक टेक ऑफ ले ले तो वो बहुत अच्छा होगा बॉलीवुड के लिए। बॉलीवुड से याद आया कि ये साल भूल भुलैया टू, द कश्मीर फाइल्स, ये दोनों को छोड़ के कोई मूवी जो है कमाल दिखा नहीं पाई है बॉलीवुड के लिए। एंड अभी आ रही है जुग जुग जियो, एंड उसके बाद में और दो तीन मूवीज़ है बिफोर ब्रह्मास्त्र शोज अप, मगर ब्रह्मास्त्र के ऊपर बॉलीवुड की लिटरली सारी उम्मीदें टिकी हुई है। उसका सिर्फ यही रीज़न है कि एक तो इसका जो कास्ट है वो बहुत ज़बरदस्त है, वो पूरे बोलते हैं ना इंडिया का पूरा फ़ैन बेस कवर कर लेता है। दूसरा ये मल्टीपल लैंग्वेजेस में रिलीज़ होने वाली है, और तीसरा इसके ऊपर पैसा अच्छा खासा लगा है। और उसके अलावा जब ट्रेलर की बात करें हम तो ट्रेलर के अंदर जो अमित जी का रोल है, nagarjuna का रोल है, उसके बारे में ज़्यादा खुलासा हुआ नहीं है, मगर हाँ ranbir kapoor का अच्छा सा इंट्रो दे दिया दे दिया है। mouni roy जो कि एक नेगेटिव रोल कर रही हैं इस मूवी के अंदर, उनका भी अच्छा एक इंट्रो दे दिया है, वो ब्रह्मास्त्र के पीछे हैं। On the other hand Alia Bhatt का जितना भी एक लव एंगल दिखाया गया है वही उसमें दिखाया गया। अभी उनको पावर्स मिलती हैं, क्या मिलता है वो तो वेल मूवी देखने पे पता चलेगा, मगर overall I am very happy with the trailer. Trailer जिस तरीके से uh, इन्होंने बनाया है, it was worth the wait. तो दोस्तों after Sanju Ranbir will be back with another hard hitting performance. Hopefully Shamshera थोड़ी सी आगे चले जाए, क्योंकि uh, ये मूवी का अच्छा एक मोमेंटम uh, जो है बन गया है। एंड I think so सीधा सितंबर के अंदर लोग रणवीर को फर्स्ट टाइम 2022 में इस मूवी के अंदर देखें, क्योंकि ये मूवी के अंदर दम है boss, and definitely it can be India's answer to Marvel's Avengers and DC's Justice League.
तो दोस्तों I hope so आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching guys, देखते रहिए।